दोस्तों नमस्कार आपके अपने यूट्यूब चैनल बातें साहितिगी पर आप सभी का एक बार पुनाया हार्टिक स्वागर तुद्रों संकर्शेष के नाटक एक और त्रोनाचारे के पूर्वार्थ की चर्चा हम कर चुके हैं हमने इस नाटक के इनायक अरविंद के मन मे चल रही दूविदा को देखा एक तरफ परविंद के आदर्श हैं एक प्याक्याता के रूप में और दूसरी और प्रेसिडेंट सहीत या पूरी दुनिया जो से उसके आदर्शों से भटकाना चाहती है तरहता है कि प्रलोबन साम दाम दंड वेद आदिस अभी प्रकार से उस पर दबाव डाला जाता है आएए चलते हैं नाटक के उतरार्थ की और प्रिश्य दिखाया गया है उनकी हंटी बज रही है लीला आकर फोन लेती है कहती है हलो और मिसेश चुकला मैं लीला बोल रही हूं नहीं नहीं प्रिंसिपल साहब अभी लोटे नहीं क्या कहा लेकिन मैं तो पर्सों ही शॉपिंकर आईए अच्छा तो नेनिताल के तो यारी है अच्छा अच्छा मिस्टर शुकला दोरे पर जा रहे हैं हो आईए अपनी गाड़ी ले जाएंगी है सरकारी बड़ी मोज रहती है आप लोगों की आऊंगी क्यों नहीं जरूर हो गया है परस्ट आया है तो आमके आचार में कलोंची कितनी डाली आपने तो ग्राम मैं तो 125 जालती हूं नहीं नहीं तकलीफ क्यों उठाती है अपना चप्रासी भेज दूंगी अच्छा अच्छा नमस्कार तभी अर्विंद आता है ठकासा परिशान सा पर लिला देती हुई कहती है सुदीब की चेठी आई है अर्विंद अन्यमनसभाव से कहता है रख दो पढ़नोंगा अर्टो है अरे पढ़ो भी मिर्ट में पहला है मेरा बेटा अरविंद तो मैं क्या करूं लीला कि अपस्ट आना कुछ होता ही नहीं अरविंद कहता है तो पूरे शह्र में मिठा ही बाटो इस तरह काट क्यों रहे हो यह कि काटू नहीं तो और क्या करूं तुम लोगों की महरबानी से प्रिंसिपल जो हो गया हूं लीला तो बुरा क्या हुआ अर्विंद, बड़ा राज सिंगासन मिल गया है ना, एक दिन तो चैन की सांस मिलती, रोज कोई न कोई परिशानी, लीला, इतना सोचेंगे तो कैसे चलेगा, अर्विंद कहता है, तो मर जाऊं, क्लीला, क्या प्रिंसिपल बनकर तुम सुखी नहीं हो, अर्विंद कहता है, हर आत्मे मुझे बेइमान और मौका पर अस्ता मसता है, कोई मुझे पर विश्वास नहीं करता, तभी यदू का प्रवेश होता है, मैं कहता है, क्या हो गया यार, प्रिंसिपल बनने के बाद उम्हें जाने क्या हो गया, क्या हो गया मुझे, यदू कहता है, किसी काम के आदमी नहीं रहे, जब देखो चेहरा लटका है रहते हो, अर्विंद, और बनाओ प्रिंसिपल, कहीं का नहीं रखा मुझे, यदू कूसता है, आखिर बाद क्या हो गई, अर्विंद, कुछ नहीं, उस तो हुआ है, मैं क्या चमगादलों की तरह मूल अटकाए रहोगे, अर्विंद, मेरा तो दिमाग ही काम नहीं कर रहा है, यदू कहता है, क्या प्रिसजेंट ने कोई अंशन्ट बात कह दी, अर्विंद, उसकी आदत पढ़ गई है, यदू, किसी लेक्षर ने बटमीजी की, अर्विंद कहत अर्विंद कूजता है, सुनोगे, राजकुमार ने एक लड़की पर बलातकार करने के कोशिश की, यदू कहता है, बलातकार, किस लड़की पर, अर्विंद कहता है, अनुराधा पर, लीला, कितनी नीच हरकत, अर्विंद जोड से कहता है, तुम मत बोलो, तुमारे कारण तारज कुम्हार अज कॉलेज में एंडुड लेकिन ये कटना होई कहाँ फ़बिन कहता है और कहाँ कॉलेज में ये दूडु ये संभव कोईसे है वैबी तुमारे रहते खंड पर लेकिन लेकिन हो कैसे गया आई कांट बिलीव अर्विन कहता है पॉलेज बिल्डिंग के पीछे बगीचा तुमने देखा है ना वहीं चार बजे थे पॉलेज के लड़की चले गए थे मैंने सोचा गुलाब की नई कलमों को देखा हूँ तो परविन कहता है घेज के पास पहुंचा तो लड़की की भैयानक चीट सुनाई पड़ी मैं दोड़ा देखा तो राजकुमार अनुरादा पर छटपटा रही थी मैंने राजकुमार को ललकारा भाग के असाला अनुरादा फूट-फूट कर रोती रही समझें? इमेजिन माइ स्टेट अफ माइंड और शनभर की ऐस वस्त कामोशी चा जाती है यदू कहता है सच मुझ बहुत दुखत है पर यह लड़की बगीचे में अकेली कर के रही थी? अर्विन कहता है किसी का इंतजार कर रही थी यदू किसका? अर्विन कहता है कुछ पूछने पर भी नाम नहीं बताया जेदू कहता है हो सकता है किसी प्रेमी का इंच्जार कर रही हो तो कौन सा पाप कर रही थी इसका मतलब यह तो नहीं होता कि उसे रेप कर दिया जाए लीला कहती है रोकोगे तो भी बोलूंगे पूरी घटना के लिए तुम कहां जिमेदार हो अर्विन कहता है समझने की कोशिश क्यों नहीं करती अगर मैं कटकुटली प्रिंसिपल न होता तो उस बद्वाज की हम्मत हो सकती थी यह दू कहता है तुमारा इसमें क्या दोश है जिसने किया है भोगतेगा अर्विन कहता है इस घटना का के लगवा मैं हूँ खलादालत बनकर भी मुझे यह बैठना है यह दू तो क्या उसने लिखित शिकायत की है अर्विन कहता है क्यों नहीं करेगी और नहीं भी करती तो क्या मुझे नामर्दों की तरह चुप बैठना चाहिए लीला तो क्या मामला तूल पकड़ेगा अर्विन कहता है इस बार तो बावंडर होगा बाद कल तक पूरे विध्यारतियों में फैल जाएगी लड़के राजकुमार को कड़ी से कड़ी सजा देने के लिए कहेंगे हो सकता है पुलिस केस बन जाए अगर चंदू भी शहर में हुआ तो फिसली बार का बदला चुकाएगा यदू लेकिन वैं कॉलेज में कहा है अर्विन कॉलेज में नहोने से क्या होता है उसके साथी तो है याद है इन लड़कों पर हमने पुलिस के डंडे बरसाये थे उनके अगवा लोगों को पॉलिस से निकाल दिया था क्या वे चुप बैठ जाएंगे मैंने सबसे सामने जूट बोला था क्या वे मुझे माफ कर देंगे यदू कहता है रिपोर्ट दबा दो अर्विन दो ए संभव पुरी घटना मेरे सामने हुई है सबकुष इतना सच और भयानक उप से सच है कि मैं जूट नहीं बोल पाऊंगा लिला कहती है लेकिन सच बोलने का मतलब जानते हो परविन कहा ना तुम चुप रहो मैं सोचता था तुम बलातकार की बात सुनकर तिलमला जाओगी राजकुमार को कठोर से कठोर सजा देने पर मुझे विवश्च कर दोगी पर उल्टे तुम क्या सुविधाओं ने तुमारी संबेदना को इतना मार डाला है लिला कहती है और प्रेसिडेंट ने तुमें नोकरी से निकाल दिया तब अरविंद कहता है निकालने तो नोकरी नोकरी यदु कहता है जरा व्यभारिक उद्धिस से काम लो अरविंद अरविंद कहता है क्या खाक काम लो यदू उस लड़की को समझाओ उससे कहो कि बात फैले की तो बदनामी भी उसकी ही होगी तो बैठना ज़्यादा अच्छा है अगर समझाने से काम चल जाता है तो बाविला मचाने से फाइदा तीला कहती है यदू भई ठीक कहते है तुम्हें भी जूट नहीं बोलना पड़ेगा और संकट भी ठल जाएगा अर्विंद मैं कहता हूँ तुम चुप रहो और द्वार पर आठ होती है प्रेसिडेंट आता है अर्विंद आशर इसे पूछता है आप प्रेसिडेंट यदू की ओर देखते हुए मैं आपसे ज़रा अकेले में बात करना चाहता हूँ ये दूर इशारा समझ कर चला जाता है प्रेसिडेंट इत्मिनान से बैठ कर सिगार जलाता है मिश्टर अर्विंद पॉलेज में इतनी बड़ी घटना हो गई और आपने मुझे इनफॉर्म करना तक जरूरी नहीं समझा लिला बीच में ही कहती है ये तो बस आपकी और ही आ रहे थे कितने परिशान है तब से कह रहे थे प्रेसिडेंट साहब बहुत चिंतित होंगे प्रेसिडेंट इला की बात पध्धान देता हुआ अर्विंद से कहता है क्या आपको कॉलेज से मेरे घर सीधे नहीं आना चाहिए था लेकिन आपको फुरसत कहां थी आप तो उस लड़की से रिपोर्ट लिखाने में लगे रहे अर्विंद उसने रिपोर्ट खुद लिखी पर आपने मना भी तो नहीं किया अर्विंद कहता है क्या उसका अधिकार नहीं था प्रेसिडेंट मतलब साफ है कि आप उस लड़की की तरफ से बोल रहे हैं अर्विंद आप चाहें जो समझें क्या आप राजकुमार के खिलाब एक्शन जलने की सोच रहे हैं अर्विंद अफकोर्स नहीं लूंगा तो लड़के मुझे फार्ट आएंगे प्रेसिडेंट कहता है मिस्टर अर्विंद आप नहीं जानते कि मैं अपने लड़के की हरकत पर कितना दुखी हूँ कोई भी बाप होगा अर्विंद तो उसे अपने किये कि सजय भुगतने दीजिए प्रेसिडेंट कहता है दूसरा कोई समय होता तो आपकी बात मान लेता पर इस समय नहीं क्यों? अब आपसे क्या चीपाऊं? मुझे मंत्री मंडल में लेने की बात चल रही है मेरी इमेज नहीं भी गड़नी चाहिए तो राजकुमार को रेस्टिकेट करा दीजिए आपकी इमेज और उबर कर सामने आएगी प्रेसिडेंट कहता है परमार्थ की राजनिती के दिन लट गए मिस्टर अर्विंद तो आप चाहते क्या है? लटके को बेदाग भी बचाना है मंत्री भी बनना है मुझे आप नहीं जानते अपराथ की सार्वजनिक तोर पर स्विक्रती राजनिती में आत्मत्या कहलाती है अर्विंद कहता है सार्वजनिक रूप में जूट बोलना क्या मेरे लिए आत्मत्या नहीं होगी? प्रेसिडेंट लेकिन ऐसा मोका ही क्यों आने देते हैं? कुछ ऐसा सोचिए जिसमें न आपको बोलना पड़े न दूसरों को अर्विंद कहता है नहीं इस बार मैं वही बोलूँगा जो सच है प्रेसिडेंट लगता है आपका धर्मराज फिर जाग उठा पर आप करेंगे वही जो मैं चाहता हूँ अर्विंद कहता है आप गलत फहमी में है प्रेसिडेंट मैं? लेकिन कल आप जो कुछ बोलेंगे उस पर विश्वास कौन करेगा अर्विंद क्यों? प्रेसिडेंट कहता है क्योंकि तब तक आप पुलिस की हिरासत में होंगे इसी समय लीला आती है प्रेसिडेंट कहता है मैं जा रहा है लेकिन इनका अपराद क्या है? प्रेसिडेंट कहता है विरोध केवल विरोध और उखता हुआ कहता है अच्छा मिश्टर अर्विंद थोड़ी देर बाद मैं टेलिफोन करूंगा इस बीच आप मेरा कहना मान ले तो अच्छा ही है और वह जाता है लीला अर्विंद की और परिशान जिश्ची से देखती है और कुछ देर की खामोशी चा जाती है लीला कहती है तुमने आखिर ऐसा कर क्या दिया जो जेल दाने तक की नौपता गई अर्विंद कहता है क्या मुझे पर वरोसा नहीं है लीला पूछती है फिर भी अर्विंद मैंने कोई गलती नहीं की है तब प्रेशिडेंट धमका क्यों राया था उसके अत्गंडे तुम नहीं जानती लीला क्या तुम से कोई गलती नहीं हो सकती अर्विंद, नहीं, मैंने अपना काम इमानदारी से किया है क्या प्रेशिडेंट को इतना नाराज कर लोगे कि वह तुम्हें जेल बिजवा दे अर्विंद कहता है, जेल उसका बाप नहीं बिजवा सकता, नौकरी भले ले ले, दीला कहती है, ये नौकरी छुटने का मतलब समस्ते हो, अर्विंद, हाँ समस्ता हूँ, तुम्हारा ये बंगला छिन जाएगा, टेलिफोन कट जाएगा, मुष्ट के चपरासी नहीं रहेंगे, तुम प्रिंसिपल के औरत नहीं कहला होगी, अर्वितर बरतन गिरने की आवाज आती है, मैं आज तुमारी एक नहीं सुनूंगा, लिला भीतर जाती है, अर्विंद, उसी परेशाने की हालत में टेलिफोन तक जाता है, नंबर डायल करता है, तुसी तरफ का नंबर साइद एंगेज़ है, जिसी वर्रक देता है, कुछ ख्रणों में फिर नंबर साइद फिर एंगेज़ है, तभी अनुराधा आती है, वीस के आसपास उसकी उम्र है, लिखने में ठीक ठाक है, अर्विंद को उसकी उपस्तिती पर आसरे होता है, वह पूचता है, तुम इस समय यहाँ, जी सर, लेकिन यहाँ आने की जर्रत, अनुराधा कहती है, मैं जान निशित रूप से हो, अनुराधा, नहीं चाहती तो रिपोर्ट क्यों करती, अर्विंद कूछता है, क्या आपने माता पिता को सब कुछ बता दिया, अनुराधा कहती है, जी हाँ, अर्विंद, क्या कहते हैं, अनुराधा, कहते हैं, चुप बैठो, फॉलेच छोड़ दो, अर्विंद, क्यों, सोस्ते हैं, गरीबों का पसड़े में पढ़ना ठीक नहीं, अर्विंद कहता है, लगता है, डर गए, अनुराधा, क्या उनका डर स्वाभाविक नहीं, सोस्ते हैं, कल अखबार वालों को मालूम हो जाएगा, वे मसालेदार ढंग से खबरे चापेंगे लोग घिनोने ढंग से उसका मजा लेंगे, जो नहीं हुआ है, वे भी मेरे मत्य मढ़ा जाएगा, अर्विंद, क्या वे इसे अपनी इज़्जत पर हमला नहीं समझते, क्या उनकी आत्मा तिल मिलाई नहीं, अमराधा कहती है, क्या वे मनुष्य नहीं है, पर क्या कर सकते ह प्रेसिडेंट से कैसे टकराएंगे, उनका कहना है, ऐसे मामलों में लोगों की कलपना शक्ती बड़ी उज़ाओ होती है, पलातकार की कोशिश बड़ती बड़ती गर्पा तक जा पहुचेगी, अर्विंद कूछता है, तो तुम चाहती क्या हो, अनुराधा, एक्चन, अर आप साथ नहीं देंगे, अर्विंद जैसे चौक कर कहता है, हाँ, हाँ, दूंगा क्यों नहीं, अनुराधा कहती है, जानते हैं, मेरे पिताजी को धंकाया जा रहा है, अर्विंद पूचता है, कौन धंका रहा है, अनुराधा, प्राजकुमार और उसके साथी, की दी है, अनुराधा कहती है, मेरे पीछे गुंडे लगाने की, राजकुमार जो कुछ नहीं कर पाया, उसे पूरा करवाने की, मेरे पिता को जान से मारने की, अर्विंद, अंदी मैंने रिपोर्ट उपर जोर दिया, तो मुझे घर से बाहर निकाल देंगे, अर्विंद, इसके बाद भी तुम एक्षन चाहती हो अनुरादा कहती है जी हाँ, चाहे जो हो पर एक्षन होना चाहिए अर्विन, चिताने घर से निकाल दिया तो रहोगी कहाँ अनुरादा कहती है, तुम्हें बाद का सवाल है लेकिन राजकुमार इस बार नहीं चूट पाएगा क्या मैं उसकी रखेल हूँ क्या उसके बाप की जाधाद अर्विन कहता है लेकिन बतनाम होने की बाद तुम्हें अपनाएगा कौन अनुरादा कहती है सभी पुरुष नामर्द नहीं हो गए है सर मुझे अपनाने वाला भी कोई है उसका प्रेम मुझे लड़ने की ताकत देगा अर्विन कौन है वै अनुरादा कहती है वही जिसका मैं बगीचे में इंच्जार कर रही थी अर्विन खूचता है तो वह आया क्यों नहीं अनुरादा नहीं आ पाया अर्विन कहती है तुम उसका नाम क्यों नहीं बताती अनुरादा आपके काम का नहीं है वैनाओ अर्विन कहता है तो तुमने परिणामों को अच्छी तरह सोच लिया है अनुरादा जी हाँ वैसे मैं परिणामों का हिसाब किताब करने की उल्जन में पढ़ना भी नहीं चाहती अरविंद कहता है ठीक है मैं कल राजकुमार को कॉलेज से रेस्टिकेट कर दूँगा अनुराधा पर आपने सभी परिणामों का हिसाब किताब कर लिया है या नहीं अरविंद कहता है इसका मतलब तुम्हें मुझे पर भी वरोसा नही है क्या तुमसे खुद मैंने रिपोर्ट नहीं लिखाई क्या विरोध करने के लिए मैंने खुद नहीं कहा है अरविंद क्यों तो कि तीन साल पहले आपने चंदू से भी यही कहा था चंदू ने आपके हर शब्द पर हमेशा वेद की तरह विश्वास किया और हुआ क्या हरविंद मैंने उससे कभी कुछ नहीं कहा था हम राजा कहती है जूट बोलते हैं आप आपने उसका साथ देने का आश्वासन दिया था आपके भूते पर वह लड़ गया लेकिन लाठिया चली से कॉलेज से निकाला गया और आपने प्रिंशपली लेली मुआफजे में अनुराधा कहती है लेकिन आप मौके पर बदल गए थे इस बात को हर लड़का जानता है अर्विंद तो क्या तुम मुझे पर विश्वास नहीं करती अनुराधा कहती है करना चाहती हूं सर पर मन बहुत ड़ता है अगर आप बदल गए तो मैं कहीं की नहीं रहूंगी मेर क्यों हटूंगा विश्वास करो मैं तुम्हारा साथ दूंगा चाहे मुझे नौकरी क्यों न देनी पड़े अनुराधा कहती है तो मैं आपके शप्दों पर विश्वास करती हूं इस मामले में आप ही एक मात्र गवाह हैं आप बदल गए तो मैं कहीं मूह दिखाने लाइ देगा अरविंद कहता है तुम निश्शिंत रहो अब तुम्हारी लड़ाई मेरी लड़ाई है तभी टेलिपॉन की घंटी बसती है अरविंद रिसीवर उठता है लीला आ जाती है अरविंद कोन पर कहता है अलो जी बोल रहा हूं नमस्कार जी सोच लिया है जी हां अच् कांट भी चेंज्ट कल में राजकुमार को रिस्टिकेट कर रहा हूं जी हाँ यह मेरा आखरी फैसला है जी क्या कहा रिपोर्ट अनुरादा के सामने फार दूं तो आप जानते हैं कि अनुरादा मेरी यहां है कि उसके पिता आपकी यहां बैठे हैं जी नहीं मैं एक्षन रहे हैं 15,000 का गफला लेकिन आप भी ने तो क्या आप पुलिस को इंफॉर्म कर रहे हैं नो सर आप जैसा कहते हैं वैसा ही होगा सर यस सर यस सर यस सर अर्विंद को रख देता है गबराट के कारण उसके माते पर पसीना आ जाता है लीला इसकी हालत देखकर कहती है अर्विंद अपनी घबराहट शिपाता हुआ कहता है कोई खास बात नहीं है कॉलेज के क्लर्क ने 15,000 रुप्यों का गबन कर लिया इसलिए पुलिस वगेर है अनुराधा लेकिन आप तो ऐसे घबरा रहे हैं इस तर जैसे गबन आपने कर दिया हो अर्विंद कहता है आख कि तुम्हारे पिताजी ठीक कहते हैं आखिर अनुभवी आदमी है तुम्हारा भला बुरा वे जितना सुच सकते हैं उतना साहे तुम भी नहीं अनुराधा लेकिन खोन आने से पहले तो आप दिला कहती है अनुराधा मैं भी सोचती हूँ कि बात का बतंगड बनाने में को कुछ अलग बात है, कमजदारी से काम लो, रिस्टिकेट होने के बाद भी तो राजकुमार तुमें तंक कर सकता है, उसका क्या वरोसा हो सकता है, क्षमा उसका मन बदल दे, उससे सुधार दे, अनुरादा कहती है, आप बात को टाल क्यों रहे हैं, साब साब बताइए कि आप मेरा साथ दे रहे हैं या नहीं, अरविंद कहता है, तुमारे पिता का ख्याल करते हुए, शायद मैं तुमारा साथ न दे पाऊंगे, अनुरादा कहती है, साब साब क्यों नहीं कहते हैं, कि अपनी नोकरी का ख्याल कर आप मेरा साथ नहीं दे पाएंगे, अरविंद कहता ह अन्राधा, अन्राधा, चंदु ठीक कहता था सर, सरविंद, क्या कहता था, अन्राधा कहती है, वह आपको बड़े-बड़े निरतक शब्द धूपने वाला नपुन्शक उद्धिवादी कहता था, आपने सच मुझे कहीं का नहीं रखा, मेरे सब भ्रहम तूट गए, अब आ अन्राधा, भयावय सन्नाट अचा जाता है, अर्विंद, माथा पकड़कर बैठ जाता है, लिला घवराठा के स्वर में पूछती है, क्या हो गया तुम्हें? अर्विंद, कटु हसता हुआ कहता है, आत्मज्यान, आत्मज्यान, बोल्षत्व से बोध्र, लिला कहती है, ठ कहतो रहा हूँ, आत्मग्यान हो गया है मुझे, अपने छुद्र होने का आत्मग्यान, सड़े हुए आटे में बिलबलाने वाला कीड़ा होने का आत्मग्यान, प्रेसिजन्ट के फोन ने मुझे अपनी तस्वीर दिखा दी, समझोते के पंदे पर अपने आपको पचीसों प मेरी चमडी अब गेंडे की तरह मोटी हो गई है, मैं जानता हूँ कि सड़े गले मकान का मलबा गिरने वाला है, फिर भी आखे मूझ कर अपनी रोटी खा रहा हूँ, सुनोगी, तुन भी सकोगी उस हरामी के बच्चे ने क्या कहा, मिस्टर अरविंद, आप पर 15,000 रुप अरविंद, उसका मिने आदमी ने दुकानों की तरह 20 सिक्षन संस्ताइं खोल रखी है, साथ ही लेंदेन का व्यापार करता है, सिक्षन संस्ताओं के लाखों रुपे ग्रांट का उप्योग, पर सिक्षा सासरी अपने लेंदेन के विवसाय में करता है, इस पूंजी से हज तुम भी, अरविंद, हाँ मैं भी, नाली में गिरने के बाद दुर्गंज से कहीं बचाव है, पिसले अपते फरनीचर के नाम पर ग्रांट के 15,000 रुपे इसने कॉलेज से उठाए, कल लोटाने वाला था, पर ये घटना हो गए, मैंने विरोध किया, इसले गबन, धोखा दड़ी, जाल साजी, लीला कहती है, इतनी नीस्ता, अरविंद कहता है, क्या करूँ लीला, उसने मेरी जीव छीन ली, पुलिस की हिरासत में होने के बाद, मैं चीक चीक कर भी कहता, कि सहरामी के लड़के ने बलातकार की कोशिश की कौन विश्वास करता मेरी बात पर, ली टेलिफोन की घंटी बसती है, अरविंद रिसीवर उठाता है, अरविंद कहता है, हलो, क्या कहा, एक्सिडेंट, कैसा एक्सिडेंट, क्या, हमारी को लेज किलर की ट्रक की नीचे आ गई, क्या नाम था उसका, क्या कहा, अनुराधा, और रिसीवर उसके हाथ से सूट जाता है, लीला, क्या, अनुराधा, अरविंद, हाँ, मर गई, मेरी बुजद्रिली ने मार डाला उसे, लीला, उसका विरोध नहीं भी का, कोई नहीं खरीच सका उसे, वह जाते जाते मुझ पर थूख गई, अरविंद, तेजी से बाहर जाता है, लीला, हत्रफ सी खड़ी रहती है, धीरे-धीरे अंतकार साजाता है, प्रकाश फिर मध्यबाग पर फैलता है, अरविंद बहुत परिशान है, सुफे के सामने रखी छोटी मेजपत कुस लिख रहा है, चारों और सन्नाटा है, प्रहसे मैं संगीत बज रहा है, और विमलेंदू की शरीराकृती उभरती है हुषता है, इस्तिपा लिख रहे हो किया? अरविंद आसरे से, तुम फिर आ गए? विमलेंदू, मैं गया ही कहां था, इस्तिपा क्यों लिख रहे हो? अरविंद केता है, तुम्हे क्या मतलब? विमलेंदू, मेरे प्रश्न का उत्तर दो अर्विंद कहता है सब जानते हुए क्यों पूछते हो कैसी मने स्थिति में नौकरी करना संभव है तब क्या करोगे अर्विंद कहता है अभी सोचा नहीं है नौकरी के अलावा तुम कर ही कह सकते हो हर बार तुमने नई नौकरी करने के लिए ही तो पुराने नौकरी छोड़ी, फाड़ कर फैंक तो अपना इस्तिफा, अरविंदु, तुम ऐसा कहते हो, प्रिमलेंदु, हाँ मैं कहता हूँ, मैं भी तुम्हारी जगह होता तो इस्तिफा लिखता जरूर, पर थोड़ी देर फाड़ कर फैंक देता, अरविंदु, यह जानते हुए भी, एक निरप्राद लड़की के खून की जिम्मेवारी मेरे सिर है, तुम लड़की के आत्मत्या के लिए पूरे जिम्मेवार नहीं हो, अरविंदु, तो कौन है, तुम्हारी कहता है, तीन आदमी, तुम्हें पुलिस की दमकी ना देता, तो क्या तुम अपने नेने बदलते, जानते हो अनुरादा के बापने अपना ग्रोध 5,000 रुपे में बेज दिया था, लड़की को रातो रात दूसरे गाओं बेजने की योजना बन चुकी थी, प्रेसिडेंट ने सब इंतजाम कर इसलिए तुम नाहा का पूरी जिम्मेवारी अपने उपर ऊड़ रहे हो, परविंद कहता है, लेकिन मेरी आत्मा विमलेंदु, आत्मा और हसते हुए कहता है, आत्मा क्या चीज होती है, केवल शरीय सकते है, आत्मा वात्मा सब बक्वास, जानते हो मेरे जवान विद्वा पत्नी, अरविंद कूछता है, क्या हो गया उसे, जानते हो पूछते हो, कुछ नहीं, चोटी से नौकरी कर अपना पेट पाल रही है, बच्छी का पेट पाल रही है, कभी कबार मेरी याद में रोती है, अरविंद, तो उसे लोग चेंज से कहां रहने देते हैं, उसका एक नया अकसर आया है, साट साल उम्र है उसकी, तो पर दोरी डाल रहा है मेरी पत्नी पर, प्रमोशन का लालस दे रहा है, अब बोलो, कहां है आत्मा, शरीर, केवल शरीर, अरविंद कहता है, तो तुम कहना क्या चाते हो, प्रिमलेन दो, खाड कर ठैक तो इस्तिफा, खाड से नौकरी करो, अभी तक तुमने गवन नहीं किया, पर अब करो, प्रेसिडेंट का साथ दो, अरविंद दो, उसका मिने का, प्रिमलेन दो, उसे गाली मत दो, तुमारे लिए वह बड़े काम का आदमी है, चानते हो, वह एक दो तिनों में मंत्री बन रहा है, वो सकता है, खाड़ तो अपना इस्तिफा, खाड़ो, अरविंद कहता है, नहीं, उस लड़की को मैंने दगा दिया है, मेरे कारण उसने आत्मत्या की है, मुझे अपने प्राप का प्रायसित करने दो, प्रायसित ही करना है, तो तुम भी आत्मत्या करो, लेकिन उसकी जरुरत नहीं, स्रीका अपमान कोई नहीं बात नहीं, वैं तो होता ही रहा है, क्या तुमारा द्रोनाचारे कौर्वों की दास्ता छोड़कर चला गया, क्या उसने तलवार उठाई, मेरा नाटक याद क्यों नहीं करते, द्रौपदी का सारवजनिक रूप से अपमान हुआ, द्रोनाचार एक चोटी सी चौकी पर बैठा है, उदास्ता फृपदी आती है, घर भोहारने लगती है, अश्वत्तामा को सोच में देखती है, तुमें बैठा घीज रहा है, फृपदी पूचती है, क्या सोच रहा है? अश्वत्तामा कुछ नहीं, क्यों इतना सोचता है, इस उमर में त ताजी नहीं आये, आते होंगे, अश्वत्थामा कहता है, जानती है, आज सुबह पांडव राधानी छोड़कर बनवास सले गए है, जानती हूँ, जानते हूँ भी तो इतना ठंडा जवाब कैसे दे सकती है, तो क्या करूँ, चीखूँ, अश्वत्थामा कहता है, दुख त जब चीखना था, तब तो चुप रहा, काईरों की तरह, मेरा पिता भी चुप रहा, पिपी कहती है, और लोग भी तो चुप रहे, अश्वत्थामा, औरों की बात मैं नहीं जानता, पर पिता जी क्यों चुप रहे, मैं सोचता था, उनकी गरजना से पूरी राजसभा तु तो गरज सकता था, बहुत होता दुर्योधन के भाई तुझे मार डालते, पर तूं क्यों चुप रहा, अश्वत्थामा, वही मैं भी सोच रहा हूँ, मेरे संस्कारों में ऐसी क्या गड़बड़ी थी, जो मेरा खूर गरम नहीं हुआ, मेरे शब्द हूंकार कर पर नहीं हुए, बताओ मा, ऐसा क्यों नहीं हुआ, कहां गड़बड़ी है मेरे संस्कारों में, विपी, या प्रश्न, तु मुझ से क्यों पूछ रहा है, श्वत्थामा, तो किस से पूछूं, मुझे संस्कार किसने दिये, क्या तुमने पिताजी ने नहीं दिये, तब ऐ किया जा रहा था तिर भी मैं चुप बैठा रहा आकाश के टुकडे टुकडे कर देने वाली मरमा भेदी आवाद से पुरुष जाती को पुकार रही थी इसके बाद भी चुप रहा पताओ ऐसा क्यों हुआ कहती हूँ न अपने पिता से पूछ इसका मतलब है कि जानते हुए भी मेरे पृष्ण का उत्तर टाल रही हो मा तुमने मुझे बचपन से व्रोध करना क्यों नहीं सिखाया अन्याय और इत्याचार को देखते ही अन्याय की गर्दन तोड़ देने की सिख्षा क्यों नहीं दी रिपी कहती है मैं नहीं जानती अश्वत्ता मा तोष्टी क्यों नहीं पनवाज जाने से पहले पांड़ पिताजी से मिलने क्यों नहीं आये और तो और उनका प्रेशिश्य अर्जुन भी नहीं आया क्यों ऐसा क्यों हुआ जिपी कहती है मैं क्या कह सकती हूँ नहीं आये हमकी मर्जी अश्वत्ता मा नहीं बात इतनी आसान नहीं है मा कल की घटना के बाद वे पिताजी से ग्रिना करने लगे हैं पिताजी उनके लिए अब आदर्णी ये नहीं रहे तोणाचारे आता है अश्वत्ता मा पूचता ह पिताजी बनवात जाने से पहले पंड़ा भात से मिलने कियों नहीं आये? क्रुणाचारी, क्यों आते? ऐस्वत्थाम्हा, क्या अभी आपके शिश्चे नहीं है? क्रुणाचारी कहता है पर मैं उनका गुरु कहा रहा? अश्वत्थामा, संसार को आपको महान आचारे मानता है संसार को क्या नहीं मनवाय जा सकता अश्वत्थामा कहता है, पिताजी आप कल दर्बार में चुप क्यों रहे कल से यह प्रशन मुझे नोच नोच कर खा रहा है बताईए न, आप चुप क्यों रहे तुन आचारे कहता है कि इस प्रशन का उत्तर देना आप जरूरी है हाँ पिताजी जब द्रॉप्ति की पुकार किसी नहीं सुनी तब आपके सामने आकर खड़ी हो गई थी जुन आचारे कहता है इस प्रशन का उत्तर अपनी मा से पूछो अश्वत खामा कहता है, जब मैं मां से पूछता हूँ, तुभे कहते हैं, अपने पिता से पुछो और अब आप मां की और संकेत करते हैं, प्रुण अचारे, जो जिम्मिवार है उससे ही पहले पूछना चाहिए, प्रुपी कहते हैं, मैं जी मिवार हूं तुम्हारी चुप्टी के लिए तुम्हें कुछ लगता नहीं मुझ पर आरोप लगाते हुए तुम्हें थोड़ी भी लज्जा नहीं आती मैं पूछती हूं तुम्हारा आचारियत तो कहां मर गया था क्रिपी तुम्हें अपने सिचों को रोका क्यों नहीं तुम्हारा उन पर कोई नेती का दिकार नहीं था तुनाचारिय कहता है आवेश कोई तरक नहीं होता क्रिपी तिरा आप नहीं उड़ देखो क्रिपी कहती है क्या देखू ताब क्यों नहीं कहती कि तुम्हें अपने शत्रू रुपत की कन्या को अपमानित होते देखकर एक हिंसक आनंद मिल रहा था तुनाचारिय कहता है लेकिन महा क्रिपाचारे विदुर और भीष्म भी तो थे देख्यों चुप रहे इसके कारणों पर विचार क्यों नहीं करती तुम्हें चुप रहकर शिक्षक को अन्याय पीने की परमपरा देदी आने वाला इतियास तुम्हें कोशेगा नहीं बोला जब दुर्योधन का भाई विकर्ण खड़ा होकर विरोध कर सकता था तो तुके चुप रहा तेरा अध्यात्म चिंतन प्रम ज्यान सब धोंग है कहता क्यों नहीं कि दुरोगदी का खुला शरीर देखने की लालसा तुझे भी सता रही थी प्रोनाचारे कहता ह क्रिपी छुष कों मत बहुत होता परोव मिलकर तुम दोनों पर हमला करते तुम्हारा वत कर देते तो सवस्था में मैं भी इतनी दुखी नहीं होती जितनी आज हूँ दुरोनाचारे क्रिपी तुमने यहीं बात 20 वर्स पहले क्यों नहीं कई प्रिपी कूस्ती है तो क्या होता प्रोणाचारे तो संभाउता ये घटा ही नहीं होती प्रिपी बीस वर्स पहले मैंने ऐसा क्या किया प्रोणाचारे कहता है याद करो अश्वत्थामा तक छोटा था तुमने मुझे दुरुपत के सामने हाथ फैलाने भीक मांगने भेजा प्रिपी पर तुम उस समय दरिद्र भी तो थे घर में दो मुठी आटा भी कहा रहता था तुमने मुझे एक क्षण चैन से नहीं रहने दिया तुमने रात को मैं दरिद्र से सिकायत थी मेरी धनुल विद्या पर अभिमान का एक शप्त नहीं कहा तुमने अश्वत्थामा क प्रिद्र भी कहती है उस दिन की याद क्यों नहीं करते जिस दिन मैंने दूद के नाम पर अश्वत्थामा को आटे का खोल पिलाया था तुमने अश्वत्थामा के लिए दूद्र चाहिए था अपने लिए वस्त्र राज किये सम्मान उस दिन तुमने रोका क्यों नहीं मेरी हिचकिचाती आत्मा को शक्ति क्यों नहीं दी क्यों मुझे सुविधा भोगी होने के लिए उकसाया बोलो मुझे राज की अन्र की दास्ता से समझवत्था करने पर किसने विवश किया अश्वत्थामा कहता है मां उस दिन तुमने आटे के घूल के बदले विश्कों नहीं पिलाया। मुझे समझोते के संतान क्यों मनाया तुमने। किताजी को रिशी परिमपरा से गिरा कर राजबुत्रों की दास्ता में क्यों दखेला तुमने। रुणाचारी कहता है और उस राजब की दास्ता ने मेरा विवेक खरीदा, मेरी न्यायवद्धी खरीदी, मुझे एकलबे का अंगुटा कटाना पड़ा, मुझे कर्ण जैसे होनहार विद्यारती को विवस्ता की आड़ लेकर ठुकराना पड़ा, पक्षपात छुदृता न क्यों नहीं की तुमने, रुणाचारी कहता है, नहीं कर पाया, उस दास्ता ने मुझे सुरक्षा दी, भूटी प्रतिष्चा दी, तो इधाओं ने मेरी धार भोंतरी कर दी, मेरे शरीर के उस आदमी को जगाया, जो बदला लेता है, जो अपने एंकार को संसार से बड़ा म चोटा आदमी होता गया, अश्वत्थामा कहता है पिताजी, अब इस राज की अदास्ता को छोड क्यों नहीं देते, जो कुछ न्याय है, सत्य है, उसका पक्ष क्यों नहीं लेते, तो नाचारी कहते हैं, नहीं बेटे, अब यह संभव नहीं है, बहुत देर हो गई है, तो नाचारी कहते हैं, युद्ध, सर्वनाश, मेरी दी हुई विद्या सैस्रों बलिदान लेगी, क्योंकि मैंने केबल शस्त्र चलाने की सिक्षा दी है, मैंने उसके आगे ऐसा कुछ नहीं सिखाया है, जो मनुष्य को मनुष्य बनाता है, अश्वत्थामा, मुझे जलता गाउना मुझे भी ग्रस रही है, धिरे-धिरे अंदकार होता है, जेल की कोटरी का आभास होता है, स्पोर्ट के वल अरविंद पर पढ़ता है, ताड़ी बड़ी हुई है, जर-जर शरीर है, धिरे-धिरे विमलेंदू की शरीराक्ति उभरती है, वित्रवाज के लिए इत तो खृपिया वीडियो को लाइक करें, अपने मुत्रों के साथ साजा करें, वीडिया थानने सायता के लिए हमसे टेलीग्राम पर जुड़ें, यदि आपने बाते सायती की चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो कृपिया सब्सक्राइब करें, और घंटी व